Bihar board class 9th December मासिक परीक्षा 2023 का देख सकते हैं, science का ओरिजिनल क्वेश्चन पेपर है दोस्तों, ठीक ना। इस वीडियो में आपको सब्जेक्टिव क्वेश्चन आंसर बताऊंगा, साथ में बताऊंगा पीडीएफ कैसे डाउनलोड करना है। और दोस्तों ऑब्जेक्टिव अगर आप नहीं देखे तो चैनल पे जाके देख लीजिएगा, ऑब्जेक्टिव चढ़ा दिए हैं दोस्तों। ओरिजिनल क्वेश्चन पेपर है दोस्तों, हंड्रेड परसेंट यही आएगा। चलिए मैं पहले आपको सब्जेक्टिव क्वेश्चन दिखा देता हूँ क्या क्या पूछा है, उसके बाद आंसर भी दिखाऊंगा दोस्तों इसी वीडियो में। देखिए एक से दस तक लघु उत्तरीय प्रश्न रहेगा, पाँच गो प्रश्नों का उत्तर आपको देना है जिसमें कि दस नंबर मिलेगा। पहला प्रश्न पूछा है उत्प्लावकता से आप क्या समझते हैं। दूसरा पूछा है जब किसी छड़ी से एक दरी को पीटा जाता है तो धूल के कण बाहर आ जाते हैं, कारण स्पष्ट करें। सबका आंसर मैं आपको बताऊंगा। तीसरा करा है पराश्रव्य तरंगों का उपयोग वस्तुओं को साफ करने में कैसे किया जाता है। चौथा कह रहा है किन कारणों से ओजोन परत क्षीण होती है। पाँच में कह रहा है अमोनीकरण क्या है। सबका आंसर मैं आपको बताऊंगा, आपको घबराना नहीं है। साथ में आपको बता दूंगा कि पीडीएफ कैसे डाउनलोड करना है ताकि आप लोग एग्जाम में छाप सके। छः नंबर में पूछा है समस्थानिक क्या है। साथ में पूछा है आयन क्या है, ये कितने प्रकार के होते हैं। आठ में पूछा अंडा देने वाली मुर्गियों को आहार कैसा होना चाहिए। नौ में पूछा है क्षय रोग का संक्रमण कैसे होता है। दस में पूछा है पल्स पोलियो का कार्यक्रम क्या है। उसके बाद आपका आ जाता है दीर्घ उत्तरीय प्रश्न, जिसमें कि एक से ग्यारह से पंद्रह तक रहेगा, किन्हीं तीन प्रश्नों का उत्तर देना है। ग्यारह में पूछा है सोनार की कार्यविधि तथा इसके विभिन्न उपयोगों का वर्णन करें। बारह में पूछा है कार्य की परिभाषा लिखे, धनात्मक कार्य, ऋणात्मक कार्य और शून्य कार्य की साधारण व्याख्या करें। तेरह में पूछा है हरित गृह प्रभाव और वैश्वीकरण उष्मीयकरण वैश्विक उष्मीयकरण पर एक निबंध लिखे। चौदह में पूछा बोरा का बोर का परमाणु मॉडल का संक्षिप्त वर्णन विवरण दे। पंद्रह में पूछा है मिश्रित मछली संवर्धन का वर्णन दे। अब चलिए मैं सबका आंसर दिखा देता हूँ। देखिए एक नंबर का जो प्रश्न है उसका आंसर है, पहले एक नंबर आप लोग प्रश्न देख लीजिए क्या पूछा है। एक में पूछा है उला उतवा उत्प्लावकता से आप क्या समझते हैं, ठीक ना। इसका उत्तर देख लीजिए, इसका उत्तर आपका यहाँ है एक का। एक का उत्तर हो जाएगा जब किसी वस्तु को किसी तरल में डुबोया जाता है तो तरल उस वस्तु पर ऊपर की ओर एक बल लगाता है जिसे उत्प्लावन बल कहते हैं। उत्प्लावन बल का परिणाम परिमाण तरल के घनत्व पर निर्भर करता है। इस घटना को उत्प्लावकता कहते हैं। उसके बाद आपका दो नंबर का प्रश्न है। दो नंबर का प्रश्न का उत्तर दिखा देंगे हम आपको। पहले प्रश्न देख लीजिए। कह जब किसी छड़ी को एक दरी को पीटा जाता है तो धूल के कण बाहर आ जाते हैं, स्पष्टकरण करे स्पष्टीकरण करे। तो इसका उत्तर हो जाएगा दो का।
जब किसी छड़ी से एक दरी कारपेट को पीटा जाता है तो धूल के कण बाहर आ जाते हैं, क्योंकि दरी के रेशे गति में आ जाते हैं और दरी अपने स्थान से हट जाती है, पर उसमें मौजूद धूल के कण जड़त्व के कारण इस गति का विरोध करते हैं और अपनी स्थिति बनाए रखना चाहते हैं, जिसका कारण धूल के कण बाहर आ जाते हैं। ठीक, उसके बाद आपका तीन नंबर प्रश्न का उत्तर। तो तीन नंबर पहले प्रश्न देख लीजिए कि पराश्रव्य तरंगों का उपयोग वस्तुओं को साफ करने में कैसे किया जाता है। तो तीन का उत्तर हो जाएगा आपका कि पराश्रव्य तरंगों का उपयोग वस्तुओं के उन भागों को साफ करने में किया जाता है जिन तक पहुंचना कठिन होता है, जैसे सर्पिलाकार नली इत्यादि। जिस वस्तुओं को साफ करना होता है उन्हें साफ करने वाले घोल में रखा जाता है और इस घोल में पराश्रव्य तरंगें भेजी जाती है। इस तरंगों को उच्च आवृत्ति के कारण धूल गंदी गंदगी के कण तथा चकने चकने पदार्थ अलग होकर नीचे गिर जाते हैं और वस्तु पूरी तरह साफ हो जाती है। उसके बाद आपका चार नंबर प्रश्न का उत्तर निकाल दिए हैं। तो चार नंबर का प्रश्न देख लीजिए क्या कह रहा है। चार नंबर कह रहा है किन कारणों से ओजोन परत क्षीण होती है। तो चार का उत्तर हो जाएगा आपका, चार का उत्तर हो जाएगा ओजोन के क्षय होने का मुख्य कारण मनुष्य द्वारा बनाए गए क्लोरोफ्लोरोकार्बन यौगिक है। ये बहुत अस्थायी होते हैं जो वायुमंडल में पहुंच जाते हैं जहां ओजोन परत होती है जिसे समताप मंडल कहते हैं। यही सूर्य से आते पराबैंगनी किरणों को तोड़कर क्लोरीन बनाती है। इस क्लोरीन का एक परमाणु लाख ओजोन परमाणुओं को नष्ट करती है। अब दोस्तों आपका पाँच नंबर प्रश्न का उत्तर है। तो पाँच नंबर का पहले प्रश्न देख लीजिए क्या कर रहा है। पाँच नंबर आपका प्रश्न कर रहा है कि अमोनीकरण क्या है। अब इसका उत्तर हो जाएगा पाँच नंबर का आपका, मिट्टी के अमोनीकरण को विशेष रूप से नाइट्रोजन युक्त कार्बनिक पदार्थों पर बैक्टीरिया की क्रिया द्वारा अमोनियम यौगिकों या अमोनिया के उत्पादन के साथ अपघटन के रूप में परिभाषित किया जाता है। इस प्रक्रिया को पूरा करने वाले बैक्टीरिया को अमोनीकरण बैक्टीरिया कहा जाता है। उसके बाद आपका ग्यारह नंबर का प्रश्न है। तो ग्यारह नंबर पहले प्रश्न देख लीजिए क्या कह रहा है। ग्यारह नंबर प्रश्न आपका कह रहा है कि सोनार की कार्य विधि तथा इसके विभिन्न उपयोगों का वर्णन करें। तो ग्यारह का उत्तर हो जाएगा आपका कि सोनार एक ऐसी युक्ति है जिसे जल में स्थित पिंडों की दूरी, दिशा तथा चाल चाल मापने के लिए किया जाता है। सोनार में एक प्रेषित तथा एक संसूचक होता है। प्रेषित पराध्वनि उत्पन्न और प्रेषित करता है। ये तरंगें जल में चलती है तथा जल तल से टकराकर संसूचक द्वारा ग्रहण कर ली जाती है। संसूचक पराध्वनि तरंगे को विद्युत संकेतों में बदल देता है, जिसकी उचित व्याख्या करके अनेक चीज़ों की जानकारी हासिल की जाती है। सोनार का उपयोग पहला है, सोनार का उपयोग समुद्र की गहराई ज्ञात करने में किया जाता है। इसका उपयोग जल के अंदर स्थित चट्टानों या घाटियों को ज्ञात करने में किया जाता है। तीसरा है, इसका उपयोग डूबी डूबी हुई बर्फ या डूबे हुए जहाज आदि की जानकारी प्राप्त करने में किया जाता है। उसके बाद आपका बारह नंबर का प्रश्न का उत्तर है। बारह नंबर प्रश्न देख लीजिए क्या पूछा है। दोस्तों आपको पीडीएफ भी मैं आपको बताऊंगा कैसे डाउनलोड करना है ताकि आप लोग एग्जाम में छाप सकें। बारह में पूछा है कार्य की भरी परिभाषा लिखिए, धनात्मक कार्य, ऋणात्मक कार्य और शून्य कार्य की साधारण व्याख्या करें। अब बारह का आप लोग उत्तर देख लीजिए, ठीक ना। बारह बारह का उत्तर यहाँ है। बारह का उत्तर हो जाएगा धनात्मक कार्य। मान लिया कि किसी टेबल पर रखे लकड़ी के एक टुकड़े पर एक नियमित बल कार्य नियत बल कार्य करता है और उस गुटके को अपनी दिशा में एस दूरी पर विस्थापित करता है। तब कार्य की परिभाषा से गुटके पर बल F द्वारा किया गया कार्य W बराबर एफ एस। उदाहरण के लिए जब कोई वस्तु नीचे की ओर गिरती है तब उसका विस्थापन पृथ्वी के गुरुत्व बल की दिशा में होता है। ऋणात्मक कार्य जब किसी वस्तु का विस्थापन बल की दिशा के विपरीत दिशा में होता है तब विस्थापन और बल की दिशाओं के बीच 180 डिग्री का कोण बनता है और ऐसी स्थिति में बल द्वारा किया गया कार्य ऋणात्मक माना जाता है। अतः W बराबर एफ एस। उदाहरण के लिए यदि किसी गेंद को ऊपर की ओर गुरुत्व बल फेंका जाए तो उसका विस्थापन ऊपर की ओर ऊपर की दिशा में होगा। उसके बाद तेरह नंबर प्रश्नों का उत्तर निकाल दिए हैं। तेरह नंबर का प्रश्न देख लीजिए, कह रहा है हरित गृह प्रभाव पर वैश्विक वैश्विक ऊष्मीकरण पर एक निबंध लिखें। आपका तेरह का उत्तर हो जाएगा वायु की उपस्थिति के कारण पृथ्वी का ताप अनुकूल बना रहता है। पृथ्वी के ताप का नियंत्रण हरित गृह प्रभाव के कारण होता है। हरित गृह कांच की बनी एक इमारत होती है जिसका निर्माण पौधों को ठंडक से बचाने के लिए किया जाता है। सूर्य की किरणें कांच से होकर हरित गृह की तरह को गर्म करती है। कांच हरित गृह के भीतर के ऊष्मा को रोक लेता है जिससे हरित गृह के अंदर का तापमान बाहर के तापमान से अधिक हो जाता है। ठीक इसी प्रकार वायुमंडल में भी इसी प्रकार की प्रक्रिया होती है जिसे हरित गृह प्रभाव कहा जाता है। अब चलिए हम आपको बताते हैं पीडीएफ कैसे डाउनलोड करना है। पीडीएफ डाउनलोड करने के लिए आपको गूगल खोल लेना है। गूगल में सर्च करना है SK KNOWLEDGE CLASS। उसके बाद सिंपल से आपको सर्च मारना है। फर्स्ट नंबर वेबसाइट दिखेगा SK KNOWLEDGE CLASS dot com, इस पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों नेक्स्ट पेज ओपन होगा। अब इसको ध्यानपूर्वक आपको समझना है, ऊपर स्क्रॉल करना है, ठीक।
यहाँ दोस्तों आपको आना है आंसर की। देखिए एक ऐड दिखेगा, ऐड पे क्लिक कर दीजिएगा ताकि पेज रिफ्रेश हो जाए। उसके बाद आपको आंसर की में आना है। आंसर की पे क्लिक करने के बाद फिर यहाँ आपको साइन अप पे क्लिक करना है, साइन अप पे। उसके बाद दोस्तों यहाँ लिखा हुआ मिलेगा class nine December monthly exam 2023 original question paper, इस पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद ऊपर स्क्रॉल करना है, यहाँ सभी विषय का लगा दिए हैं, science, सोशल science, objective यहाँ से, सब्जेक्टिव यहाँ से, ऑब्जेक्टिव यहाँ से, सब्जेक्टिव यहाँ से डाउनलोड कर लेना है। पेपर लगा दिए, अभी आके डाउनलोड कर लीजिए।